Pandey ji classes में एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं degree of freedom. तो degree of freedom के ऊपर किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, कौन-कौन से टाइप की degree of freedom है, जैसे कि आप क्वेश्चन देख सकते हैं, आपसे पूछा जाता है कि calculate the various degree of freedom in the following molecules. जैसे हीलियम में कितनी degree of freedom होगी, वाटर में कितनी होगी, बेंजीन में कितनी होगी, प्रोटीन के एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दे दिए, एटम दे दी, उसमें कितनी होगी। तीन टाइप की degree of freedom होती है, ट्रांसलेशनल, वाइब्रेशनल एंड रोटेशनल। तो उन सब के बारे में वन बाय वन डिटेल में हम बात करेंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे पास अराइज होता है कि सर degree of freedom क्या होती है। तो degree of freedom क्या होता है कि जब कोई मॉलिक्यूल्स या एटम स्पेस के अंदर है तो कितने टाइप की degree of freedom का मतलब हो गया कितने टाइप की मोशन शो कर सकता है। जैसे कहने का मतलब है कि रोटेशन भी शो कर सकता है, तो रोटेशनल degree of freedom कितनी है। वाइब्रेशन कर रहा है कोई मॉलिक्यूल, वाइब्रेट कर रहा है तो उसकी वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ रोटेशन कितने टाइप की हो सकती है थ्री डी के अंदर, यानी थ्री डायमेंशनल की अगर हम बात करें। फिर इसी तरह अगर हम बात करें ट्रांसलेशनल, यानी कि एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रहा है, वाई एक्सिस के अलोंग मूव कर रहा है, जेड के अलोंग मूव कर रहा है, यानी थ्री कोऑर्डिनेट हमारे पास जो एक्सिस हैं उनमें किस टाइप से मोशन कर रहा है हमारा मॉलिक्यूल्स या एटम, उसको हम उसकी degree of freedom बोलते हैं। तो अगर हम जनरली बात करें कि एक मॉलिक्यूल है उसके पास एन नंबर ऑफ एटम्स हैं, तो पोजीशन ऑफ ईच एटम, जैसे हम यहाँ पे देखिए दो एटम है यहाँ पे, तो position of each atom can be defined by coordinate X Y Z. तो तीन एक्सिस के थ्रू हम इस पोजीशन, इस एटम को क्या है डिफरेंट डिफरेंट कोऑर्डिनेट में क्या है डिफाइन कर सकते हैं। तो जो degree of freedom होगी हमारे पास वो क्या होगी, three N degree of freedom. Total degree of freedom क्या होगी, थ्री एन। अब जो ये degree of freedom है ये फर्दर फिर थ्री टाइप्स में डिवाइड हो जाती है। कौन कौन सी degree of freedom हमारे पास है बेटा, तो हमारे पास तीन टाइप की degree of freedom की हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रांसलेशनल degree of freedom, जो कि एक्सिस के अलोंग होती है। उसके बाद हम बात करें रोटेशनल, जब कोई एटम या मॉलिक्यूल रोटेट करता है तो उस टाइम जो degree of freedom होती है। फिर वाइब्रेशन, नाम से ही आपको पता है जब वाइब्रेट करता है तो vibrational degree of freedom, translational degree of freedom, इनको भी हम कैलकुलेट करेंगे। और हम यहाँ पे सिंपली डायरेक्ट कैसे क्वेश्चन आता है उसके ऊपर बात करेंगे किस तरह से इसे कैलकुलेट किया जाता है। तो ट्रांसलेशनल degree of freedom की बात करें तो हमारे पास तीन एक्सिस होती हैं। तो जो हमारा मॉलिक्यूल है या एटम है वो थ्री एक्सिस के अलोंग केवल क्या कर सकता है, रोटेट यानी मोशन शो कर सकता है, यानी एक्स एक्सिस के अलोंग जा रहा है या वाई एक्सिस के अलोंग जा रहा है। तो हमारे पास थ्री एक्सिस है, इसलिए जो ट्रांसलेशनल degree of freedom होगी किसी भी केस में हमारे पास चाहे डायटोमिक मॉलिक्यूल हो, ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल हो या पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल हो, उन सब के अंदर जो degree of freedom होगी ट्रांसलेशनल वो हमेशा क्या आएगी, थ्री आएगी।
तो आपने अपने दिमाग में बिठा लेना है कि ट्रांसलेशनल degree of freedom क्या होगी, थ्री। मगर हम अगर रोटेशनल degree of freedom की बात करें तो यहाँ हमें थोड़ा सा रुकना पड़ता है। क्या रुकना पड़ता है कि हमारा मोनोएटॉमिक, केवल एक ही एटॉमिक, एक ही एटम हो, जैसे हीलियम हो गया, नियोन हो गया, आर्गन हो गया, जैसे नोबल गैसेज हैं, ये मोनोएटॉमिक गैसेज हैं। तो मोनोएटॉमिक गैसेज के केस में हमेशा आपने याद रखना है कि रोटेशनल degree of freedom क्या होगा, जीरो। हमेशा रोटेशनल degree of freedom क्या होगा, जीरो। मगर अगर आपका मॉलिक्यूल डाई एटॉमिक है, अगर आपका मॉलिक्यूल डाई एटॉमिक है, जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें कि दो एटम हैं, जैसे कि हमारे पास हो गया एच टू एस सी एल, और इसके अलावा लीनियर ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल भी हो सकता है, मगर लीनियर शेप होनी चाहिए, टेट्रा भी हो सकता है। जैसे कि इसमें अगर हम बात करें कितने एटम हैं, दो, इसमें कितने एटम है, दो, मगर इसमें कितने हैं, तीन, मगर इसमें कितने, चार। तो एटम तो चार है, मगर इसकी शेप क्या है आप सबको पता है, लीनियर। तो अगर लीनियर मॉलिक्यूल है या डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है, उस केस में याद रखना कि जो रोटेशनल degree of freedom होगा वो हमेशा टू होगा। क्यों होगा? क्योंकि जिस एक्सिस के अलोंग है, एक्स के अलोंग मान लो आपका मॉलिक्यूल पड़ा है, तो इसके अलोंग काउंट नहीं करेंगे हम, किसके अलोंग काउंट करेंगे, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, केवल उन दो एक्सिस के अलोंग काउंट करते हैं। कब? जब डाई एटॉमिक होगा या पॉलीएटॉमिक है मगर लीनियर मॉलिक्यूल है, तो उस केस में आपका जो डिग्री ऑफ रोटेशन होगा, रोटेशन degree of freedom जो होगा वो हमेशा क्या होगा, टू होगा। अब बात करते हैं सर ट्राई एटॉमिक को, जैसे कि हमारा वाटर है, यहाँ पे हमने ले लिया एग्जांपल एच टू ओ। अब ये जो एच टू है, अब ये लीनियर नहीं है, ये नॉन लीनियर मॉलिक्यूल्स हैं। नॉन लीनियर कोई आ जाए या पॉलीएटॉमिक आ जाए, तो उस केस में अगर हम बात करें कि हम अगर इसका रोटेशन की बात करें तो ये एक्स एक्सिस के अलोंग रोटेशन करेगा, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, तीनों एक्सिस के अलोंग क्या करेगा, रोटेशन शो करेगा। तो यहाँ पे जो degree of freedom होगा पॉलीएटॉमिक और इसके अंदर, वो हमेशा क्या आएगा, थ्री। तो आपको बस मोटी मोटी बात जो है ध्यान रखने वाली है कि अगर मेरे पास डाई एटॉमिक और लीनियर पॉलीएटॉमिक एटम आते हैं, मॉलिक्यूल आते हैं, तो उस केस में रोटेशनल degree of freedom क्या होगा, टू। मोनोएटॉमिक है जीरो, और अगर मेरे पास ट्राई एटॉमिक है, सॉरी पॉलीएटॉमिक है और नॉन लीनियर है, यानी कि लीनियर शेप नहीं है, तो उस केस में हमेशा degree of freedom due to rotation क्या होगा, थ्री होगा। अब लास्ट बचता है वाइब्रेशनल। तो वाइब्रेशनल को हम कैसे निकालें बेटा? तो वाइब्रेशनल के लिए अगर हम बात करें तो आपको एक सिंपल सी बात याद रखनी है। टोटल degree of freedom हमने क्या कहा है, थ्री एन, टोटल थ्री है। हमको ट्रांसलेशनल पता चल गया, रोटेशनल पता चल गया। तो अब आपने क्या बात ध्यान रखनी है कि अगर डाई एटॉमिक है।
और लीनियर है, लीनियर और डायटोमिक है, तो उस केस में वाइब्रेशनल degree of freedom जो होगा वो क्या होगा, थ्री एन माइनस फाइव। अब ये फाइव कहाँ से आया, या आप इसे ऐसे लिख सकते हो three n minus translational, translational कितने हैं थ्री, और डायटोमिक और लीनियर के लिए मैंने आपको रोटेशनल कितना कहा है टू, तो टोटल हमारा कितना हो गया three n minus five formula हमारा बन जाता है। मगर अगर हम बात करते हैं नॉन लीनियर की, ठीक है ना, नॉन लीनियर की, तो उस केस में वाइब्रेशनल degree of freedom जो होगा वो three n minus translational plus rotational, और आपको पता है ट्रांसलेशनल कितना है थ्री और रोटेशन कितना है थ्री, तो क्या हो गया थ्री एन माइनस सिक्स। तो आपका जो रोटे नॉन लीनियर के लिए वाइब्रेशनल degree of freedom होगा वो कितना हो जाएगा बेटा, आपका हो जाएगा थ्री एन माइनस सिक्स। अब इसी के बेस पे हम numerical सोल्व करेंगे। यहाँ तक मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा कि अगर हमने डाईएटॉमिक और लीनियर के केस में वाइब्रेशनल degree of freedom निकालनी है तो हमारे लिए फार्मूला क्या हो जाएगा थ्री एन माइनस फाइव। और अगर हमें नॉन लीनियर दे रखा है और पॉलीएटॉमिक दे रखा है तब हमारा जो फार्मूला हो जाएगा वो क्या हो जाएगा थ्री एन माइनस सिक्स। अब इसका यूज़ कैसे करते हैं उसको हम थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, इनको हम थोड़ा सा क्या करेंगे अब डिटेल में सोल्व करेंगे। चलिए तो वन बाय वन फटाफट सोल्व कर लेते हैं ताकि अब आपको बिल्कुल क्लैरिटी हो जानी चाहिए पेपर में किस टाइप से आएगा। मान लो आपको हो गया हीलियम, अब हीलियम क्या है बेटा, मोनोएटॉमिक है। मोनोएटॉमिक केस में रोटेशनल degree of freedom क्या हो गया जीरो, और वाइब्रेशनल भी क्या हो गया जीरो, क्योंकि केवल एक है। तो यहाँ पे केवल क्या शो करेगा, ट्रांसलेशनल degree of freedom ही शो करेगा। तो आपका आंसर केवल क्या आएगा थ्री। अगर मोनोएटॉमिक कभी भी आ गया, हीलियम आ गया, नियोन आ गया, आर्गन आ गया, ठीक है ना, तो उस केस में आपने ये बोल देना है। अब एच सी एल आ गया, एच सी एल क्या है, लीनियर है, और कितने एटम है दो, डाईएटॉमिक आ गया। अब डाईएटॉमिक केस में ट्रांसलेशनल तो फिक्स है थ्री रहेगा, रोटेशनल क्या हो जाएगा अब टू, और यहाँ हमारा फार्मूला क्या था थ्री एन माइनस फाइव। अब एटम कितने हैं बेटा दो, तो यहाँ पे क्या सिक्स माइनस फाइव क्या हो गया वन, तो वाइब्रेशनल degree of freedom क्या आएगा वन। तो इस केस में आपने एच सी एल केस में वाइब्रेशनल degree of freedom क्या कह दिया वन। क्लियर है सबको। अब बात करते हैं एच टू ओ, इसमें कितने एटम आ गए थ्री। अच्छा ये लीनियर है कि नॉन लीनियर है, तो आप कहेंगे सर नॉन लीनियर है क्योंकि इसका बैंड स्ट्रक्चर होता है, तो ट्रांसलेशनल थ्री, अब रोटेशनल क्या आ जाएंगे थ्री, ठीक है। और हमारे यहाँ पे फार्मूला क्या बन जाएगा थ्री एन माइनस सिक्स। तो अब कितने आइटम है थ्री, तो nine minus six is equal to three. तो कोई पूछे वाइब्रेशनल degree of freedom कितना है, तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे थ्री। मेरे ख्याल से आपको यहाँ तक बड़े आराम से समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं फटाफट में।
कार्बन डाइऑक्साइड, अब ये क्या है, लीनियर है। अब यहीं पे थोड़ा सा समझना, देखो एच टू ओ क्या था, नॉन लीनियर, ये क्या है, लीनियर। तो यहाँ पे ये तो थ्री आ जाएगा, ये क्या आ जाएगा, टू। ये चीज़ समझने वाली है। अगर ये टू आ गया तो फार्मूला क्या हो गया, थ्री एन माइनस फाइव, तो क्या हो जाएगा, तीन एटम है, नाइन माइनस फाइव, तो क्या हो जाएगा, vibrational degree of freedom four. अब कई बार बच्चे क्या सोचते हैं भाई सी ओ टू और एच टू ओ तीन तीन एटम है, vibrational degree of freedom same बोल देते हैं, ऐसा नहीं होता, ठीक है। अब बात करते हैं C H triple bond C H. अब इसकी बात करें अगर हम C H triple bond C H की, तो कितने एटम है बेटा, फोर। तो यहाँ पे ट्रांसलेशनल degree of freedom तो थ्री रहेगा, रोटेशनल अब ये क्या है, लीनियर, लीनियर शेप है तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, टू। और थ्री एन माइनस फाइव में फुट करेंगे तो क्या होगा, ट्वेल्व माइनस फाइव, तो वाइब्रेशनल degree of freedom क्या आ जाएगा, सेवन। अब इसी तरह सी सिक्स एच सिक्स, अब ये नॉन लीनियर है, लीनियर का मतलब समझ रहे हो, सीधी इस तरह एक लीनियर शेप। अब ये बेंजीन लीनियर शेप तो होगा नहीं, तुम्हें पता है बेंजीन कैसे बनता है, अब ये लीनियर थोड़ी ना है। तो इसमें एटम कितने हैं, छः और छः बारह, ठीक है ना, मगर translational degree of freedom three, rotational भी क्या होगा, थ्री। अब फार्मूला क्या लग जाएगा, three N minus six. Total atom कितने, बारह, बारह तीन छत्तीस, छः गए तो क्या आ गया आपका थर्टी, तो आपका आंसर क्या आ गया, थर्टी। तो यहाँ पे वाइब्रेशनल degree of freedom क्या हो जाएगा, थर्टी। अब इसी तरह हमारा प्रोटीन कोई मोलिक्यूल दे दिया, तुम्हें पता है मैक्रो मोलिक्यूल है। अब यहाँ पे तुम्हें बता दिया कि एन नंबर ऑफ एटम उसके अंदर कितने हैं, फोर फोर सेवन जीरो, ये आपको गिवन होगा। ये कोई भी वैल्यू आ सकती है, फोर्टी थाउजेंड दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं, ये अलग अलग, या कोई और मैक्रो मोलिक्यूल दे दिया, हीमोग्लोबिन दे दिया, कुछ भी, तो वहाँ पे एन की वैल्यू दे रखी होगी। ट्रांसलेशनल तो क्या होगी थ्री, और रोटेशनल क्या होगी थ्री, मगर वाइब्रेशनल में क्या हो जाएगा थ्री एन माइनस सिक्स, यानी three into four four seven double zero minus six. अब आप इसे सोल्व कर देंगे बेटा तो आपके पास क्या आ जाएगा, वाइब्रेशनल degree of freedom आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से अगर किसी भी कंपटीशन में डिफरेंट डिफरेंट आपको मोलिक्यूल दे दिए जाते हैं और आपसे ये पूछा जाए कि कितनी ट्रांसलेशनल degree of freedom है, रोटेशनल कितना है, वाइब्रेशनल कितना है, तो आप बड़े आराम से बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करें, और कहीं पे लगता है कोई पॉइंट अभी समझ नहीं आया तो उसको कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलते हैं। Thank you, have a nice day.